सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप iphone यूज़र हैं और ऐप स्टोर से किसी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने का ट्राई करते हैं बट आप उसको इंस्टॉल नहीं कर पाते हैं, आपको प्रॉब्लम आ रही है अपने iphone के अंदर ऐप स्टोर से ऐप्स को डाउनलोड करने में, तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ इसका सॉल्यूशन। इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो ये सबको सही करने के लिए आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो आपको सेटिंग्स में जाना होगा। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ऐप स्टोर, तो स्क्रॉल करना है आपको, ऐप स्टोर पे आना है। ऐप स्टोर में आने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलता है ऐप डाउनलोड का। तो ये ऑप्शन जो है आपका बंद होगा, इसको एनेबल कर दीजिएगा। ऑन करने के बाद आपको बैक आ जाना है। अब देखना है जो ऐप स्टोर से आपकी एप्लीकेशंस इंस्टॉल डाउनलोड नहीं हो रही थी वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। ये काम आपको कर लेना है। Then second काम, अगर आपका काम नहीं बनता है तो सेटिंग में आने के बाद आपको जनरल में आ जाना है। जनरल में आने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलता है डेट एंड टाइम का। डेट एंड टाइम पर क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपकी जो डेट एंड टाइम है उसको सही कर लेना है। यहाँ पर आपको सेट टाइम, सेट ऑटोमेटिकली है, ये आपका बंद होगा, इसको ऑन कर दीजिएगा। या फिर आप टाइम जोन पर देख सकते हैं, इस पर जाइएगा और यहाँ से अपनी सिटी सेलेक्ट करके उसको कर सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली सेट ऑटोमेटिकली को ऑन कर सकते हैं। तो आपका date and time automatic set हो जाएगा। ये काम आप ज़रूर से कर लीजिएगा। Then अगर फिर भी आपको प्रॉब्लम आती है, then उसके बाद आपको क्या करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आप यहाँ पर अपने एप्पल आईडी में आइएगा। इस ऑप्शन में आने के बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा मीडिया एंड परचेज, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस हैं। तो आपको क्या करना है, व्यू अकाउंट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप व्यू अकाउंट पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से निकल कर आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, कंट्री रीजन देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। कंट्री रीजन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर चेंज कंट्री और रीजन है, इस पर क्लिक करिएगा। अब यहाँ से आपको क्या करना है, अपनी कंट्री सेलेक्ट कर लेनी है, जिस भी कंट्री में आप रहते हैं। कहीं पर होता क्या है, यहाँ पर गलत कंट्री सेलेक्ट होने की वजह से भी आपकी प्रॉब्लम हो जाती है। तो यहाँ पर जैसे मैं इंडिया से हूँ तो यहाँ पर इंडिया सेलेक्ट कर देना है आपको और यहाँ से बैक आ जाना है। तो ये काम आपको कर लेना है, फिर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। Then अगर फिर भी आपकी प्रॉब्लम एज it is बनी रहती है तो आपको क्या करना है, तो भी मैं आपको बता देता हूँ। सेटिंग में आपको आना होगा। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है और जनरल में आ जाना है। जनरल में आने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, देख सकते हैं। आपको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और यहाँ पर ट्रांस ट्रांसफ़र और रीसेट iphone का ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। Then यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है रीसेट का और erase all content and settings का। तो यहाँ पर रीसेट पर क्लिक करिएगा। रीसेट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलता है आपको सबसे ऊपर रीसेट ऑल सेटिंग्स का। रीसेट ऑल सेटिंग पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ से आपको अपना जो फ़ोन का पासवर्ड है वो आपको डालना होगा। तो यहाँ से मैं अपने फ़ोन का पासवर्ड डाल देता हूँ गाइज।
तो यहाँ पर आपको रीसेट ऑल सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आप रीसेट ऑल सेटिंग पर क्लिक करेंगे आपकी जो सेटिंग्स होंगी वो रीसेट हो जाएंगी। और अगर आपकी सेटिंग्स की वजह से प्रॉब्लम आ रही थी, आपका मोबाइल की जो न्यू मोबाइल होता है वैसी ही सेटिंग्स फिर से हो जाएंगी। अगर आपके गलती से कोई प्रॉब्लम आ गई है, कोई सेटिंग में चेंजेस हो गए हैं गलती से, तो वो सेट हो जाएंगे। और सेटिंग की वजह से अगर प्रॉब्लम आ रही थी ऐप्स को डाउनलोड करने में, वो भी सॉल्व हो जाएगी। तो यही कुछ आपको करना होगा, प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपके लिए कोई सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइस बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.